क्या film directory में जो contact numbers दिए हुए रहते हैं वो सही रहते हैं? क्या film directory में जो प्रोड्यूसर्स के या फिर एक्टर्स के या फिर अदर जो लोग हैं जो फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड है उनके जो contact numbers रहते हैं वो डायरेक्ट नंबर्स रहते हैं या फिर असिस्टेंट के रहते हैं? तो ऐसे कई तरह के सवाल आपके दिमाग में आते होंगे फिल्म डायरेक्टरीज को लेकर के, तो सभी डाउट आज क्लियर करने वाला हूं मैं, तो देखते रहिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हाय एवरीवन, मैं हूं akash rajak और आप देख रहे हैं RS films productions. देखिए, सबसे पहले तो आपको मैं बता दूं कि फिल्म डायरेक्टरीज में जो contact numbers दिए हुए रहते हैं उसमें 95% contact numbers जो रहते हैं वो सही रहते हैं। जैसे अगर आप इंटरनेट की बात करें तो इंटरनेट में आपको जो contact numbers मिलेंगे वो 95% wrong ही रहेंगे, लेकिन इसमें जो आपको contact numbers मिलेंगे वो 95% सही रहेंगे। अब देखिए, 5% contact numbers जो है वो गलत क्यों निकल जाते हैं, इसका भी मैं आपको बता देता हूँ कि ऐसा क्यों होता है। देखिए, 5% contact numbers जो गलत निकलते हैं उसकी कई वजह हो सकती है। जैसे इसका एक कारण ये हो सकता है कि जो कॉन्टैक्ट नंबर है प्रोड्यूसर का वो चेंज हो गया हो। वैसे तो ऑफिशियल नंबर्स जल्दी चेंज नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी अगर चेंज हो जाती है तो फिर वो नंबर आपको इनकरेक्ट बताती है। इसका दूसरा कारण ये भी हो सकता है कि प्रोड्यूसर जो है वो जानबूझकर फ़ोन उठाकर आपको बोल देते हैं कि ये गलत नंबर है। देखिए, बहुत बार ऐसा होता है कि प्रोड्यूसर्स को बहुत सारे कॉल्स आते हैं, तो इससे इरिटेट होकर जब उन्हें फिल्म नहीं बनानी रहती है। तीसरा कारण हो सकता है आपके बात करने का तरीका। जैसे आप अगर किसी कॉन्टैक्ट नंबर पर फ़ोन करते हैं, किसी प्रोड्यूसर को आप कॉल करते हैं और वहाँ पर आप अजीब तरीके से बात करते हैं, आप ऑफिशियल लैंग्वेज में बात नहीं करते हैं, तो फिर प्रोड्यूसर आपको जानबूझकर भी बोल देते हैं कि ये wrong नंबर है या फिर उन्हें फिल्म बनाने की मूड नहीं है। देखिए, बात करने के तरीके से मेरा मतलब यह है कि बहुत बार ऐसा होता है कि अगर आप प्रोड्यूसर्स को कॉल करते हैं और वहाँ पर अगर उनके असिस्टेंट उठा लेते हैं या फिर ऑफिस के कोई मैनेजर है वो उठा लेते हैं, जैसे अगर कोई मेल है तो आप उनसे बोलने लगते हैं कि अरे भाई उनसे ज़रा बात कराओ, तो इस तरीके से आप बोलते हैं। लेकिन आपको कभी भी जब आप ऑफिशियल जगह पर कॉल करते हैं तो आपको ऑफिशियल टॉक ही करना चाहिए, यानी आपको ऑफिशियल लैंग्वेज में ही बात करनी है। मेरा मतलब ये नहीं कि आप इंग्लिश में बात करें या फिर आप प्रॉपर हिंदी में बात करें, लेकिन आप जो भी भाषा का यूज़ कर रहे हैं आप प्रॉपर यूज़ करें, यानी आप ऑफिशियल लैंग्वेज में यूज़ करें, अपने भाषा के शब्द को अच्छे रखें। देखिए, ऐसा मुझे इसलिए भी पता है क्योंकि हम लोगों को बहुत सारे कॉल्स आते हैं एवरी डे, लगभग 100 से ज़्यादा कॉल्स आते हैं हम लोगों को एवरी डे, और ऐसे में ज़्यादातर कॉल्स जो है वो हमारे ऑफिशियल मैनेजर रिसीव करते हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि किन्हीं को मुझसे बात करनी रहती है और मेरे ऑफिशियल मैनेजर या फिर असिस्टेंट जो है वो बात नहीं करवाते हैं मेरे से, तो फिर वो उनसे रूडली बात करने लगते हैं।
लेकिन देखिए, ऐसा करना बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि चाहे वो प्रोड्यूसर रहे या फिर मैं रहूँ, किसी के पास भी दिन भर में इतना समय नहीं होता है कि वो इतनी ज़्यादा कॉल्स को अटेंड कर पाए। तो किन्हीं किन्हीं प्रोड्यूसर्स के साथ ऐसा होता है कि उनको बहुत सारे कॉल्स आते हैं। और देखिए, जहाँ तक बात रही मेरी, तो मुझे बहुत सारे कॉल्स इसलिए आते हैं क्योंकि मेरी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है वो फिल्म डायरेक्टरीज में तो हैं ही, यानी writer के सेक्शन में है, डायरेक्टर के सेक्शन में है, प्रोड्यूसर के सेक्शन में है, और यूट्यूब में भी है। यूट्यूब में भी बहुत सारे, हर वीडियो में मेरे कॉन्टैक्ट नंबर रहते हैं, तो इससे कॉल्स जो है हम लोगों को बहुत आते हैं। अगर जो नॉर्मल प्रोड्यूसर्स रहते हैं उनको जो कॉल आते होंगे वो दिन भर में अगर 4, 5, 6 या 10 कॉल्स आते होंगे, लेकिन मुझे हर रोज़ 100 से ज़्यादा कॉल्स आते हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि मेरी बात आप ना करें, क्योंकि हम लोग कभी किसी को wrong नंबर बोल करके फ़ोन को कट नहीं करते हैं। ज़्यादातर हम लोग बात करके उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं या फिर उनकी बात को सुनते हैं। लेकिन ऐसे में क्या होता है कि प्रोड्यूसर जो है अगर वो ऐसा समझते हैं कि जो इंसान बात कर रहा है उन्हें बात करने का ढंग नहीं है, तो फिर वो wrong नंबर बोलकर कॉल काट देते हैं या फिर वो बोल देते हैं कि उन्हें फिल्म बनाने का मूड नहीं है। अब देखिए, film directory में wrong numbers के एक और कारण भी हो सकते हैं कि देखिए, प्रोड्यूसर जानबूझकर भी बोलते हैं क्योंकि उन्हें फिल्म बनाने की मूड नहीं रहती है, वो उनके पास फिल्म बनाने का कोई प्रोजेक्ट नहीं रहता या फिर कोई वो प्रोजेक्ट नहीं करते रहते हैं, तो ऐसे केस में भी वो बोल देते हैं कि ये wrong नंबर है। तो देखिए, मैंने आप लोगों को बताया कि wrong नंबर्स जो 5% निकलते हैं वो क्यों निकलते हैं। अब देखिए, इन 5% wrong numbers को आपको नहीं देखना है, आपको 95% जो right नंबर्स रहते हैं उनको देखना है, उनसे आपको मतलब करनी है और इन्हीं में से आपको अपना काम निकालना है। अब देखिए, बात यहाँ पर यह भी आ गई कि उसमें जो contact numbers रहते हैं, क्या ये डायरेक्ट contact numbers रहते हैं? अगर writer के हैं, डायरेक्टर के हैं, प्रोड्यूसर के हैं, तो क्या ये डायरेक्ट रहते हैं या फिर वो असिस्टेंट के रहते हैं? तो देखिए, अगर आप आर्टिस्ट के contact numbers पर करेंगे, जैसे सलमान खान है, अक्षय कुमार है या फिर कोई भी आर्टिस्ट है, उनके अगर आप कॉन्टैक्ट नंबर पर अगर आप कॉल करते हैं तो फिर उनके असिस्टेंट ही कॉल को उठाएंगे। अब देखिए, आप किसी बड़े प्रोड्यूसर को भी कॉन्टैक्ट करते हैं जिनकी बड़ी बड़ी फिल्में आती है, तो उनके भी कॉन्टैक्ट नंबर्स जो रहते हैं वो असिस्टेंट के ही रहते हैं, वो असिस्टेंट के थ्रू ही आपको अपनी बात वहाँ पर पहुँचानी होगी। और जो ऐसे प्रोड्यूसर्स रहते हैं जो मीडियम बजट फिल्में बनाते हैं या फिर लो बजट फिल्में बनाते हैं, उनके आपको डायरेक्ट contact numbers मिल जाएंगे। अब बात यहाँ पर यह है कि कितने परसेंट कॉन्टैक्ट नंबर जो है वो डायरेक्ट रहेंगे, तो 65% contact numbers जो रहते हैं वो डायरेक्ट रहते हैं, आपको डायरेक्ट contact numbers मिल जाएंगे। और बाकी जो बच जाते हैं उनमें जो असिस्टेंट के रहते हैं वो contact numbers रहते हैं। तो जब भी आपको प्रोड्यूसर से कांटेक्ट करना है या फिर फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड किसी भी पर्सन को कॉल करना है या कांटेक्ट करना है, ईमेल करना है या उनके ऑफिस का एड्रेस जानना है, तो फिर आपको film directory में वो मिल जाएगी। और आप film directory हमारे थ्रू भी परचेस कर सकते हैं। हम लोगों के पास जो film directory अवेलेबल रहती है उसका नाम है Show world film directory. ये जो Show वर्ल्ड की film directory है इसमें आप लोगों को फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड सभी लोगों के contact numbers, email IDs, office के एड्रेसेस मिलेंगे।
Producers, writers, directors, actors सभी के मिलेंगे आपको। और इसमें आपको OTT platforms के भी contact numbers मिलेंगे, ईमेल IDs मिलेंगी, एड्रेसेस भी मिलेंगे। तो ये जो film directory है अभी के समय में ये मात्र एक ऐसी film directory है जिसमें आप लोगों को OTT platforms के contact numbers, email IDs या फिर एड्रेसेस मिलते हैं। बाकी अदर कोई film directory में ये नहीं है। तो आप हम लोगों से ये परचेस कर सकते हैं। इसकी प्राइस जो है ये 700 है और इसकी डिलीवरी चार्ज जो है ये 150 रुपीज़ है। तो अभी के समय में बुक की प्राइस 700 प्लस 150 डिलीवरी चार्जेस है, यानी टोटल ये बुक आपको रुपीज़ 850 में मिलती है। तो आपको ये बुक बाय करने के लिए क्या करना होगा, अगर आपको एक film directory चाहिए जिसके थ्रू आप कॉन्टैक्ट कर सके प्रोड्यूसर्स को या फिर किसी भी पर्सन को जो फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड है, तो फिर आपको क्या करना होगा, आपको हमें स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कांटेक्ट करना होगा। कांटेक्ट कीजिए आप कॉल के ज़रिए या फिर व्हाट्सएप के ज़रिए, और फिर आप अपने एड्रेस को नोट डाउन करवा दीजिए और वहाँ पर पेमेंट आप कर दीजिए, और फिर 7 डेज़ के अंदर में आपको आपके घर के एड्रेस पर आपको बुक मिल जाएगी। तो अगर आप फिल्म इंडस्ट्री में स्ट्रगल कर रहे हैं, आपको फिल्म इंडस्ट्री में अपना करियर बनाना है, तो फिर आपके पास एक film directory होनी ही चाहिए। भले आप खुद की फिल्म बना रहे हो तो भी आपके पास film directory होनी चाहिए, क्योंकि film directory के बिना आप आर्टिस्ट को कैसे कांटेक्ट करेंगे, आप राइटर्स को कैसे कांटेक्ट करेंगे, आप सिनेमाटोग्राफर्स को कैसे कांटेक्ट करेंगे, आप कोरियोग्राफर्स को कैसे कांटेक्ट करेंगे। तो इन सभी को कांटेक्ट करने के लिए आप इक्विपमेंट सप्लायर्स को कांटेक्ट करना चाहते हैं या फिर आप स्टॉर्म मशीन वाले को कांटेक्ट करना चाहते हैं, आप किसी को भी कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी ही। तो अगर आप फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड है तो आपके पास एक film directory ज़रूर होनी चाहिए। तो अगर आपको film directory बाय करनी है तो आप हमें स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए, उम्मीद करता हूँ कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन को दबाकर ऑल पे ज़रूर सेलेक्ट कीजिए। इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस हमारे चैनल पर आते रहते हैं जो फिल्म मेकिंग और स्क्रिप्ट राइटिंग से रिलेटेड होती है। फिर मिलते हैं हम लोग एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।